दोस्तों, Indian railway finance corporation limited यानी irfc की बात करें तो फ्राइडे को हमने गिरावट देखी है। लगभग 1.26% की जो गिरावट थी, इसके पीछे वजह यह है कि बीएसई फाइनेंशियल सेक्टर में भी गिरावट थी और इसका असर यहाँ पे देखने को मिला। लेकिन क्या आने वाले समय स्टॉक फिर से थ्री डिजिट में जाएगा, क्योंकि स्टॉक थ्री डिजिट से नीचे आया, क्या अब यहाँ पे गिरावट का माहौल बनेगा? तो यहाँ पे कुछ बड़ी गुड न्यूज है जो आने वाले समय इस स्टॉक को बहुत ऊपर लेके जा सकती है। तो क्या इस समय हमें इस गिरावट का फायदा उठा के irfc में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए? क्या स्टॉक आने वाले समय निकट भविष्य में फोर डिजिट में भी जा सकता है? जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस पी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो irfc के कारोबार की बात करूं, फ्राइडे को हमने गिरावट देखी है। स्टॉक की शुरुआत हुई पॉजिटिव 101 पर। अब देख सकते हो कि 98 के आसपास क्लोजिंग थी गुरुवार की, तो काफ़ी अच्छी शुरुआत हुई, लेकिन यही दिन भर का हाई था। जो लो बना वो 96 का है और अंत में क्लोजिंग 97.60 के आसपास है, जहाँ पे 1.26% की गिरावट हुई। तो इसके पीछे वजह यह कि बीएसई फाइनेंशियल सर्विस में भी लगभग आधा परसेंट के आसपास की गिरावट थी। तो भले ही बाजार ने अच्छी खासी तेजी बताओ, लेकिन बीएसई फाइनेंशियल सेक्टर में गिरावट थी, इसका निगेटिव इफेक्ट देखने को मिला। और सबसे बड़ी बात है कि बाजार में काफ़ी दिनों से देख रहे हैं कि एफआई की बिकवाली बढ़ चुकी है और यह भी एक थोड़ा सा निगेटिव असर देखने को मिल रहा है। अब इसकी परफॉर्मेंस अगर देखें तो 18 दिसंबर को स्टॉक 94.35 के आसपास था, जहाँ पे 0.4% की गिरावट हुई। 19 दिसंबर को स्टॉक आ गया 100 पर, यानी थ्री डिजिट को टच कर लिया 6.1% की शानदार तेजी के साथ। लेकिन 20 दिसंबर को जब बाजार में ज़बरदस्त गिरावट का माहौल बना, करीब 2000 पॉइंट की भयंकर गिरावट निचले लेवल से, तो आप देखें तो उसमें 92.45 पर स्टॉक फिर से आ गया 7.6% की गिरावट के साथ में। लेकिन 21 दिसंबर को जब बाजार में रिकवरी हुई तो यह स्टॉक फिर से जो गिरावट हुई थी उतनी उस गिरावट को इसने कवर कर लिया है। स्टॉक फिर से 98.85 पर आ गया 6.9% की शानदार तेजी के साथ। तो जितनी गिरावट हुई थी लगभग उतनी ही रिकवरी फिर से हो गई 21 दिसंबर को। और 22 दिसंबर को बाजार के नरमी का असर यहाँ पे देखने को मिला, स्टॉक फिर से 97.75 के आसपास है, लेकिन स्टॉक काफ़ी मजबूत है और बहुत जल्द यहाँ पे एक नई तेजी बन सकती है। वैसे इस स्टॉक ने लोगों को बहुत ज़्यादा परेशान भी किया है। अब आपको ये पता ही होगा, जब इसका आईपीओ आया था 25 के आसपास, उसके बाद में लिस्टिंग डिस्काउंट में भी स्टॉक काफ़ी नीचे रहा और उस समय भी लगातार हमने इसके ऊपर वीडियो बनाए। जब भी तेज़ी नहीं आ रही थी उसके बावजूद भी वीडियो बनाए और मैंने कहा कि इसमें आप बने रहे, ये आने वाले इसमें आपको एक बेहतर रिटर्न जरूर देगा। लेकिन ये समय बहुत लंबा निकला। आप देख सकते हो 30 अप्रैल 2021 को इसकी प्राइस 21 के आसपास थी और ये जो प्राइस आपको 21 की दिखाई देगी 21 अक्टूबर 2022 तक, तो ये बहुत लंबा पीरियड है। कम से कम आप देख सकते हो कि ये जो पीरियड कम से कम आपको 18 महीने के आसपास का दिखाई देगा। तो बहुत समय तक लोगों को सब्र के साथ बने रहना पड़ा। तो लेकिन जब तेज़ी बनने लगी तो वो बहुत ही कम समय शानदार तेज़ी बनी। आप ये देख ही सकते हो 18 जुलाई को स्टॉक बत्तीस रुपये के आसपास था और आप ये देख ही सकते हो कि 11 सितंबर को ये 84 पर पहुंच गया और इंट्राडे में तो ये 92 की इसने हाई बनाई। तो जो 30-32 का स्टॉक था वो सिर्फ दो महीने में देखे तो 92 तक पहुंच गया, यानी जो आपका रिटर्न था वो लगभग दुगुना नहीं बल्कि तीन गुना हुआ। तो यही एक होता है, ट्रिगर जब मिल जाता है तो स्टॉक लगातार दौड़ते हैं और रिटर्न कई गुना दे देते हैं। तो पहले डेढ़ दो साल लोगों को परेशान किया, लेकिन पिछले दो महीनों में ही ऐसी शानदार तेजी बनी कि लोगों का सारा का सारा जो नुकसान था वो भरपाई तो हुआ ही, बहुत ही ज़बरदस्त रिटर्न भी मिला। अब यहाँ पे जो आगे जो तेज़ी की संभावना बन रही है तो देख सकते हो कि यहाँ पे फाइनेंशियल 2024 से लेकर 31 के लिए जो निवेश का जो प्लान बनाया गया है कि आने वाले समय रेलवे सेक्टर को बहुत सारा सरकार इस समय खर्च करने जा रही है। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में विकास और व्यवसाय सुधार में कई फैसले लिए गए हैं जो आने वाले समय irfc समेत दूसरे रेलवे के शेयरों में तेज़ी आ चुकी है और उससे और ज़्यादा आने वाले समय इससे ज़्यादा तेज़ दर और तेज़ी आ सकती है। अब जो सबसे बड़ी बात है कि 2024 का जो फाइनेंशियल है उसमें बजट में आवंटित अच्छा किया गया रेलवे सेक्टर के लिए और आने वाले समय में भी इसमें और अनाउंसमेंट होगी। लगातार वंदे वंदे भारत ट्रेनों की संख्या बढ़ाई जा रही है, रेलवे के नए कोच बनाए जा रहे हैं और सर्विस में सुधार किया जा रहा है, सिक्योरिटीज़ के ऊपर खास ध्यान जा रहा है, सेफ्टी के ऊपर ध्यान दिया जा रहा है। तो ये जो सारी बातें हैं ये साबित करिए कि irfc में अभी भी तेज़ी बहुत ज़्यादा बाकी है जो अभी आई नहीं है। अब सबसे जो बड़ी बात है कि जो नतीजे थे वो भी काफ़ी बेहतर रहे थे, उसका भी पॉजिटिव इफेक्ट देखने को मिला। अभी फ़िलहाल इसमें सरकार की होल्डिंग 86% है, निकट भविष्य में उसको 75% पे लाया जाएगा, उसके लिए ओएफएस लाया जा सकता है। अभी फ़िलहाल इसकी चर्चा नहीं चल रही है, लेकिन आ सकता है, तो उससे ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इससे पहले भी ओएफएस हमने देखा है, चाहे आरवीएनएल हो या फिर इस एसजेवीएन हो, जिसमें ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं पड़ा, ओएफएस के बाद भी प्राइस फिर से बढ़ी है। अब यहाँ पे देख सकते हो कि जो मार्केट एक्सपर्ट है सेबी के रिसर्च एनालिस्ट विवेक खत्री, उनका कहना है कि irfc के शेयर में आपको निवेश करना चाहिए, 125 का टारगेट देखने को मिल सकता है। और देख सकते हो कि प्रोग्रेस ब्रोकरेज प्रोग्रेसिव शेयर्स ने भी छः से महीनों के लिए इसमें खरीदारी की सलाह दी है 101 से लेकर 126 के टारगेट के साथ। तो ब्रोकरेज हाउस बुलिश है, इस समय खरीदारी की सलाह दे रहे। अब यहाँ पे जो सबसे बड़ा इसके लिए जो प्लस पॉइंट साबित होगा, जो इसको ट्रिगर मिलेगा, वो ये है कि आप देख सकते हो कि जनवरी के पहले महीने सप्ताह में यानी फर्स्ट वीक में ही एएमएफआई की लिस्ट जारी होगी और इस लिस्ट के अंदर यहाँ पे आप देख सकते हो कि irfc लार्ज कैप में शामिल हो जाएगा। इसका मार्केट कैप 1 लाख करोड़ को बहुत पहले क्रॉस कर चुका है, ऐसे में ये लार्ज कैप में शामिल होने का हकदार है, तो ये लार्ज कैप में चला जाएगा और इसका मतलब ये होगा कि इसमें बहुत सारा निवेश आना नया शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो कि 49,700 करोड़ की जो मार्केट कैप है वो कट ऑफ है इसकी लार्ज कैप के लिए, उसके बहुत ऊपर पहुँच चुका है, तो बिल्कुल ही लार्ज कैप का हिस्सेदार है। और आप देख सकते कि जनवरी के फर्स्ट वीक में इस लिस्ट में शामिल होगा और फरवरी से ये इंडेक्स का हिस्सा बन जाएगा। उसके बाद में आप देखें तो बहुत सारा निवेश नया आना शुरू हो जाएगा और ऐसे में इसकी प्राइस डेफिनेटली बढ़ेगी ही बढ़ेगी, कोई रोक नहीं पाएगा। इसके अलावा जो दूसरा इसके लिए पॉजिटिव ट्रिगर होगा वो होगा कि आप देखें तो निफ्टी नेक्स्ट 50 इंडेक्स का भी हिस्सा बनने जा रहा है।
तो ये देख सकते हो कि इसमें करीब यहाँ पे 15 मिलियन डॉलर का नया इन्वेस्टमेंट आ जाएगा। लोग जो इंडेक्स बेस्ड निवेश करते हैं उनका इन्वेस्टमेंट शुरू हो जाएगा। ऐसे में इसकी प्राइस बढ़ेगी ही बढ़ेगी, कोई रोक नहीं पाएगा। बहुत सारे ऐसे निवेशक हैं जो इंडेक्स में ही निवेश करना चाहते हैं, इंडेक्स में शेयरों को छोड़ के वो दूसरे शेयरों में निवेश नहीं करते, वहाँ पे अवॉइड करते, उनका इन्वेस्टमेंट आना शुरू हो जाएगा। तो देख दो कि सेकेंड हाफ फरवरी के यहाँ पे ये इंडेक्स का हिस्सा बन जाएगा और मार्च से उस लिस्ट के अंदर ये शामिल हो जाएगा। तो आप ये समझ सकते हो कि जनवरी से ही लेकर यहाँ पे बहुत सारे नए पॉजिटिव ट्रिगर इसको मिलने वाले, ऐसे में इसकी प्राइस बढ़ेगी और ये मौका अच्छा है कि हंड्रेड के आसपास खरीदारी आप शुरू कर दें। जो सबसे जो बड़ी बात है इसकी कि यह एक तरह से इसका मोनोपोली बिजनेस है और सारे के सारे टैक्स के दायरे से इसको बाहर रखा गया है। आप इसके रिवेन्यू को देख सकते हो जो बहुत तेज़ी से लगातार बढ़ रहा है। 2019 में जहाँ पे 11,133 करोड़ के आसपास था, जो 2023 में बढ़ के 29,891 करोड़ तक पहुंच गया। लगातार हर साल रेवेन्यू बढ़ रहा है। प्रॉफिट की बात करें तो 2019 में जहाँ पे 2,254 करोड़ के आसपास था, जो 2023 में बढ़ के 6,337 करोड़ तक पहुंच गया। तो यहाँ पे प्रॉफिट डबल नहीं बल्कि तीन गुना बढ़ा है पिछले चार पाँच सालों में, ये बहुत बड़ी बात है। इसके अलावा इसका ईपीएस में ज़बरदस्त वृद्धि हुई है। 2019 में जहाँ पे 3.43 रुपीज़ के आसपास था, जो 2023 में बढ़ के 4.85 रुपीज़ के आसपास आ गया। तो इसका ईपीएस भी सुधर रहा है काफ़ी शानदार तरीके से और आप देख सकते हो कि हर साल ईपीएस में वृद्धि हो रही है। इसके अलावा अगर हम इसके आरओई की बात करें, वहाँ पर भी अच्छा खासा सुधार हुआ है। 2019 में जहाँ पे देख सकते हो कि सिर्फ 9 था, जो 2023 में उठ के 13.93 तक आ गया। तो इसका मतलब यह है कि सेहत सुधर रही है हर तरह से। एक बार इसके पिवट लेवल को भी चेक कर लेते तो यहाँ से अगर गिरावट हो जाती है तो 95 का फर्स्ट सपोर्ट है, ये सपोर्ट टूटा तो उसको स्टॉक 93 तक जाता हुआ दिखाई दे सकता है। और अगर सेकंड सपोर्ट भी यहाँ पे टूट जाता है तो स्टॉक आपको 90 तक जाता हुआ दिखाई देगा, यानी गिरावट का माहौल बना तो आपको ये 90 तक जाता हुआ दिखाई दे सकता है। वैसे जैसे कि अब आप देखें तो एफआई बाजार में बिकवाल बने, लगातार उनकी बिकवाली बन रही है, तो हो सकता है बाजार में कुछ करेक्शन आए तो ये स्टॉक भी थोड़ा नीचे आ सकता है। फिलहाल टू डिजिट में है तो थोड़ा रिस्क तो बना ही हुआ है, लेकिन अगर पॉजिटिव माहौल बना तो 100 का फर्स्ट रेजिस्टेंस है। वैसे फ्राइडे के दिन इसको ब्रेक किया था, इसको पार करते ही 104 का सेकंड रेजिस्टेंस है और एक बार 104 को पार किया तो फिर 106 तक भी जा सकता है। तो बिल्कुल संभावना बनी हुई है। ऐसे में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए ये बहुत अच्छा मौका है कि आप IRFC में निवेश करें। कम से कम इसको 5 से 10 साल दे दीजिए, ये 1000 का टारगेट आपको आराम से दिखा सकता है। तो ये लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए बहुत अच्छा मौका है कि खरीदारी करें। शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर थोड़ा वेट करें, अभी फिलहाल एफआई का रुझान देखें, उसके बाद में इन्वेस्टमेंट के बारे में सोचें। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर बारे ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.